हेलो दोस्तों, नमस्कार करता हूं, मैं हूं sagar और आप सब देख रहे हैं Barcraft Infotech YouTube channel. तो दोस्तों, आज के पिटारा से क्या निकलने वाला है, आज का कौन सा टॉपिक होने वाला है, ये मैं सबसे पहले आपको बता देता हूं। तो आज का जो टॉपिक है ये है ip address के बारे में कि ip address क्या होता है, ip address कितने प्रकार के होते हैं, ip address कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, उसका सिक्योरिटी क्या है and finally what is the importance of IP address. इन सारी बातों को हम लोग आज इस वीडियो में सीखेंगे। तो दोस्तों, अगर आप भी चलाते हैं इंटरनेट, और इंटरनेट मतलब इन द सेंस कि या मोबाइल में या फिर लैपटॉप में कहीं भी चलाते हो, ip address का अपना एक अलग स्टेटस है, ip address का अपना एक अलग वैल्यू है। हम लोग उसी वैल्यू को आज इस video में समझने की कोशिश करेंगे। तो ip address का मेन काम है कम्युनिकेट करना। कम्युनिकेट करना इन द सेंस की बातचीत करना। वो बात कैसे करता है, सपोज दैट कि आपका मोबाइल है, आपके मोबाइल में इंटरनेट है, तो इंटरनेट के थ्रू आप कुछ सर्च करते हैं। अब जैसे आप सर्च करते हैं तो वो जिस सर्वर पे वो डेटा अवेलेबल होता है वो ip address के थ्रू ही सर्च करता है। एक टिप में बताऊं, अगर आप यकीन नहीं करेंगे, आपको अगर गूगल जैसे W W dot Google dot com या doodle Google dot co dot in जो भी वेबसाइट है, सर्च इंजन है, उसका ip address आप पता कर लीजिए। और जहां पे आप लिखते हैं W W W dot Google dot com address bar में जहां लिखते हैं वहां पे उसका ip address लिख दीजिए, तो भी वो आपका गूगल का पेज खुल जाएगा। इसी तरह से हर एक वेबसाइट का ip address होता है, जिस ip address से आप क्या कर सकते हैं, उसको आराम से जा करके एड्रेस बार में लिख के सर्च करेंगे, आपका सेम वही वेबसाइट खुल के आएगा जो वेबसाइट का नाम लिखते हैं, डोमेन नेम लिखने के बदले आपको वो दिया जाता है। मतलब ये काम कैसे करता है कि एक नाम होता है, उस नाम के साथ में ip address को लिंक किया जाता है। बिना ip address का इंटरनेट पे आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं, कुछ भी नहीं मतलब कुछ भी नहीं कर सकते। इतना तो आप समझ गए कि ip address में क्या होता है, डेटा को एक जगह से दूसरे जगह से पहुंचाने का काम किया जाता है। तो ये एक एड्रेस होता है। अभी ip address का फुल फॉर्म क्या होता है, इसका होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस, जो इसका फुल फॉर्म होता है। ये बहुत सारे एग्जाम में भी पूछा जाता है, तो इसको आप लोग याद रखिए। अब हम लोग जान लेते हैं कि ip address कितने वर्जन में आते हैं। तो ip address दो वर्जन में आता है, एक होता है IPv4 और दूसरा होता है IPv6। तो सबसे पहले बात करते हैं हम लोग IPv4 का, इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 4 और नेक्स्ट है जो इंटरनेट प्रोटोकॉल वर्जन 6। तो ये IPv4 जो है ये लगभग 1983 में आया था और ये 32 बेस पे काम करता था, 32 बीट पे ये काम करता था। और इसी को अपग्रेड करके IPv4 को लाया और इसमें क्या किया, 128 बीट का संस्करण डाल दिया गया। अब इससे फर्क क्या पड़ा कि IPv4 में लिमिटेड IP address लगा सकते थे और IPv6 में आप अनलिमिटेड IP address को यूज कर सकते हैं अपने किसी भी जगह को सेटअप करने के लिए। अब बात कर लेते हैं कि IP address कितने प्रकार के होते हैं। तो IP address मेनली दो प्रकार के होते हैं, एक होता है प्राइवेट IP address और एक होता है पब्लिक IP address. अब ये प्राइवेट IP address क्या होता है? तो प्राइवेट IP address होता है जब आप अपने फ़ोन को या कंप्यूटर को किसी केबल के थ्रू, वाईफाई के थ्रू डायरेक्टली आप कनेक्ट करते हैं, तो ये एक प्राइवेट IP address के रूप में काम करता है। सपोज दैट कि जैसे आपने अपने मोबाइल को किसी दूसरे डिवाइस से कनेक्ट किया, किसी मल्टीपल डिवाइस से आपने कनेक्ट करके रखा है, तो यहाँ पे जो IP address जाएगा ये एक प्राइवेट IP address होगा। पब्लिक IP address क्या होता है? पब्लिक IP address होता है जब आप पब्लिकली इंटरनेट पे जाते हैं और एक ऐसा IP address लिया जाता है जिससे किसी सर्वर को इस्तेमाल करने के लिए उस IP address का इस्तेमाल किया जाता है, तो वो हमारा कहलाता है पब्लिक IP address. तो आई थिंक आपको प्राइवेट IP address और पब्लिक IP address में फ़र्क समझ में आ गया होगा। अगर आ गया है तो लाइक कर दीजिए, प्रॉब्लम नहीं है। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी इसी बात पे दबा लीजिए, जिससे आपको मिलती रहे मेरी तरफ से टेक्नोलॉजी की फ्री जानकारी, फ्री नॉलेज। एक चीज़ मैं और बता दूं आप लोगों को कि IP address को विभिन्न क्लासेस में बांटा गया है, जैसे class A, class B, class C, class D, class E, और हर क्लास का एक अलग IP address का रेंज होता है। हर IP address का अपना एक अलग-अलग रेंज होता है। हालांकि ये बहुत डीप में जाना पड़ेगा, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए मैं इसके बारे में ज़्यादा डिटेल्स नहीं बता रहा हूँ। सिर्फ मैं नॉर्मल बता रहा हूँ कि पांच क्लासेस में IP address को बांटा गया है, class A, class B, class C, class D और क्लास ई। तो पांच क्लास याद रखिए, हर किसी का अलग-अलग रेंज होता है और ये जो रेंज होता है ये जीरो से लेकर के 255 तक रेंज हो सकता है। हो सकता है नहीं, होता ही है, ठीक है। Zero to two five five का रेंज होता है। अभी ये चार डिजिट से मिलकर के IP address बनता है। जैसे मान लीजिए आपने लिखा ten dot one zero one dot one zero three dot one zero four, इस तरह से आप लिख सकते हैं। मैं एक एग्जांपल बता रहा हूं आपको। तो चार डॉट दे दे के आप चार डिजिट जब लिखते हैं तो एक कंप्लीट IP address होता है। और इसी का रेंज जब बढ़ता है class A, class B, class C, class D, class E, तो उसमें डिसाइड होता है कि कितना रेंज क्लास ए में रहेगा, कितना बी में, कितना सी में, कितना डी में, कितना ई में। तो ये IP address का जो है ये मेन रेंज यही होता है। तो अभी तक तो हम लोग IP address को समझे, अब बात आती है कि भैया अगर मुझे ip address पता करना है तो मैं कैसे करूंगा। अगर सपोज दैट कि मैं अपना कंप्यूटर इस्तेमाल कर रहा हूँ, उसमें मेरा कौन सा ip address इस्तेमाल हो रहा है, मेरा ip address का नंबर क्या है, मैं कैसे पता करूँ। या अगर आप मोबाइल इस्तेमाल करते हैं तो मोबाइल में आप अपना ip address नंबर को कैसे पता कर सकते हैं। इन सारे चीज़ों को अभी अब हम लोग स्टेप बाय स्टेप देखेंगे तो आपको बेहतर तरीके से समझ में आएगा और अपना ip address भी आप आसानी से ढूंढ करके निकाल सकते हैं। तो अगर आपको ip address निकालना है तो दो तरीका होता है। पहला होता है इंटरनेट सर्च के द्वारा आप अपने ip address को निकाल सकते हैं और दूसरा होता है command prompt के द्वारा आप इसको निकाल सकते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं फुल शॉर्ट फॉर्म में CMD। आप कंप्यूटर में CMD टाइप करेंगे, command prompt खुल जाएगा, वहां से जाकर के आप इसको निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले देखते हैं कि इंटरनेट सर्च के द्वारा हम अपने अपने ip address को कैसे पा सकते हैं या कैसे जान सकते हैं। तो इंटरनेट सर्च के द्वारा कैसे पता करेंगे, तो सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर या अपने लैपटॉप में एक वेब को भी एक ब्राउज़र खोल लीजिए, वेब ब्राउज़र इसको बोलते हैं। अगर मोबाइल में करना चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल में खोल लीजिए और ओपन करने के बाद वहाँ पे सर्च कीजिए what is my IP address, आपको पूरा का पूरा ip address बता देगा, है ना। ये बहुत आसान। और एक चीज़ और मैं बताऊं, अगर आप मोबाइल में करना चाहते हो सेम प्रोसेस, मोबाइल में ब्राउजर को खोलिए, वहां पे जाके लिखिए what is my IP address, आपको क्लियर पता चल जाएगा आपका ip address क्या है, आपको वहां पे दे दिया जाएगा। अब बात करते हैं command prompt के थ्रू कैसे हम लोग ip address को पता कर सकते हैं। command prompt के भी द्वारा ip address को पता करना बहुत आसान है। सबसे पहले क्या कीजिए, अपने कंप्यूटर या लैपटॉप को आप ऑन कीजिए और वहाँ पे आप सर्च बॉक्स में रन कमांड में जाइए, सॉरी आप विंडोज़ दबा के, विंडोज़ का जो की होता है उसको दबा के आर दबाएंगे तो आपका रन कमांड खुल जाएगा। वहाँ पे लिखिए सी एम डी, इंटर दबाइए, आपका ऑप्शन खुल के आ जाएगा और वहाँ पे स्मॉल लेटर में लिखिए I P config, I P C O N F I G, I P config लीजिए, इंटर दबाइए और यहाँ आपको आपके कंप्यूटर का, आपके डिवाइस का ip address आपको पता चल जाएगा। तो आई थिंक दोस्तों ये वीडियो बड़ा इन्फॉर्मेटिव था, आपको अच्छा ज़रूर लगा होगा और अगर अच्छा लगा है तो इस वीडियो को फटाफट अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सब मज़े में रहिए, खुश रहिए, आबाद रहिए। थैंक यू दोस्तों, बाय बाय।